Hello friend, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बना रहे हैं tandoori naan, वो भी तवे पर। तो इसके लिए हमने एक कटोरी आटा और एक कटोरी मैदा ली है। आप चाहो तो मैदे से भी बना सकते हो। तो यहाँ पर हमने एक कटोरी दूध लिया है, गरम दूध, गुनगुने से थोड़ा गरम दूध, और आधी कटोरी दही लिया है। और यहाँ पर इसमें हम एक चम्मच नमक ऐड कर देंगे और एक चम्मच ही इसमें चीनी ऐड कर देंगे और एक चम्मच इसमें खाने वाला सोडा ऐड कर देंगे, जिसको मी, मीठा सोडा भी बोलते हैं, और एक ही चम्मच इसमें बेकिंग पाउडर ऐड कर देंगे और इसमें दो बड़ी चम्मच इसमें ऑयल ऐड कर देंगे। तो इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। फिर जो हमने मैदा और आटा लिया है ना, इसमें डाल देंगे। तो इसका अच्छा सा हमें नरम डो लगाकर तैयार करना है। तो यहाँ पर हम नरम डो लगा लेंगे अच्छे से गूंथ के, और ये डो हमको नरम नरम ही लगाना है, ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है। इससे नरम लगाएँगे ना तो हमारे नान बहुत अच्छे बनकर आएँगे। तो यहाँ पर हमने ये डो लगा दिया अच्छे से। अब इसको हम आधे घंटे के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। तो आधा घंटा जब रेस्ट पे छोड़ देंगे ना तो इसके बाद बहुत अच्छे नान बनती हैं। तो यहाँ पर ये हमारा आधा घंटा हो गया। तो अब देखो ये कितना मतलब नरम और मुलायम डो हो गया है। तो अब चलो इसके ही हम पेड़े बना लेते हैं, जिससे हम नान तैयार करेंगे। तो हम आप बड़े छोटे अपनी इच्छा अनुसार कर सकते हो। तो यहाँ पर हमने ये एक पेड़ा ले लिया है, इसको हम ओवल साइज़ में इसको बेलेंगे, बनाएँगे इसको। तो ये हमने यहाँ पर बना दिया है, ये ओवल साइज़ में में बना रहे हैं हम। तो ये हमारा बन गया। ज़्यादा मोटा भी नहीं करना है और ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, रोटी से थोड़ा मोटा रहता है। तो यहाँ पर ये हमारा बन गया। तो यहाँ पर हम सफ़ेद तिल इसमें लगा देंगे, सफ़ेद तिल लगा देंगे, थोड़े काले तिल हो तो वो लगा दो, कलौंजी लगा दो, और ये थोड़ी धनिया की पत्ती इसमें लगा देंगे। इसी को थोड़ा एक दो बेलन और मार के इसमें ये सारी चीज़ें अच्छे से चिपक जाएं। तो यहाँ पर ये हमने लगा दिया। अब इसको उठाएंगे, उल्टी साइड पे इसमें अच्छे से पानी अप्लाई कर देंगे। जो हम तवे साइड जो लगाएंगे ना ये नान को, इस तरह से ऐसे जो पानी हमारा अच्छा सा अच्छे से लग जाएगा ना तो अच्छे से ये तवे पे सेट हो जाता है, चिपक जाता है। तो ये हमने लगा दिया। तो आप इसको तेज़ आंच पे ही सेकना है हमको। तो इस तरह से जब हमारा एक साइड से लगे ना कि सेक गया है तो दूसरी साइड इस तरह से पलट के ऐसे आपको सेकना है। तो ये देखो हमारा कितना बढ़िया सिका है।
तो ऐसे ही बना लेंगे सारे। और अगर आपको ये हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो। तो ये देखो हमने दूसरा भी बना लिया है यहाँ पर। तो इस तरह से इस पर भी मतलब उसी तरह से सारी चीज़ें लगा के, थोड़ा सा बेलन लगा के इस तरह से ऐसे, और उस पर पानी लगा के अप्लाई करके उसको तवे पर डाल देना है। तो यहाँ पर भी हमने ऐसे ये सारे ऐसे ही बना के मतलब तैयार कर लिए थे। तो अब हम यहाँ पर आपको मतलब जैसे वो बनाते हैं ना लच्छा पराठा, उस तरह से आपको बना के दिखा रहे हैं। तो हमने पहले थोड़ा अंदर ऑयल लगा लिया है, उसको फिर ऐसे पेड़े को ऐसे बंद कर दिया। अब हम इसको लच्छा पराठे की तरह बनाएँगे। तो इसको बेल लेंगे बड़ा सा करके इस तरह से, फिर हम उसमें ऑयल लगा देंगे, थोड़ा सा सूखा सूखा आटा डाल देंगे, जिससे हम इसकी वो लेयर आएगी ना खुल के, अच्छे से लेयर खुलती है जब आप इस तरह से आप मोड़ लो, इधर उधर ऐसे पलट के या इस तरह से ऐसे करके मोड़ लो, जिस तरह से लच्छा पराठा बनता है ना, तो इस तरह का भी नान खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो ऐसे बन गया, इसको थोड़ा लंबा कर लो खींच के और इस तरह से आप इसको मोड़ते हुए चले जाओ, ऐसे मोड़ते हुए चले जाओ। जो ये हमारा बचता है ना थोड़ा, ये इसको इसी में ऐसे जॉइंट कर दो। तो फिर इस तरह से इसको भी बेल लो अच्छे से। ये वाला ऐसा ये इस तरह से नान बनाओ ना तो ये भी बहुत अच्छे लगते हैं, वो भी अच्छे लगते हैं खाने में, क्योंकि हमने इसमें पानी नहीं बिल्कुल ऐड किया ना डो लगाते समय, तो फिर दूध से लगाया है ना, दूध और दही से, तो बहुत अच्छे लगते हैं। एक बार आप इस तरह बनाओ, इस तरह से अगर आप बनाओगे ना तो आप बार बार बनाने का मन करोगे। तो आप एक बार ज़रूर इस तरह से बनाना। तो हमने इसमें भी पानी अप्लाई कर दिया और अच्छे से तवे पर इसको भी अच्छे से चिपका दिया। जब जब हमारा सिक गया ना तो इसको तवे को ऐसे पलट के अच्छे से इसको भी हम सेक लेंगे। तो दोनों साइड से अच्छे से जब सिक जाता है तब उठा, तब ये इसको ऐसे रख लेंगे। तो यहाँ पे हमारे सिक गए, तो यहाँ पर हमने इसमें बटर लगा दिया। बटर लगा लो, घी लगा लो, कुछ भी लगा के खाओ, बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत मज़े के लगते हैं। तो वो उम्मीद है, उम्मीद करती हूँ कि आपको ये हमारी रेसिपी अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करो। Thanks for watching.